इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि आप जो है Motorola के mobile phone में आप दोस्तों contact number save kaise कर सकते हैं, मतलब आप किसी भी नंबर को कॉन्टैक्ट में सेव kaise कर सकते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू वीडियो को शुरू से लास्ट तक देख लीजिएगा और मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए इसके लिए इसके लिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दो मैं आपको यहाँ पर दो तरीके बताने वाला हूँ, आप दोनों तरीकों को देख लीजिएगा। सबसे पहले देखिए आपको कॉल डायलर में जाना है और देखिए दोस्तों कॉल डायलर में अगर कोई ऐसा नंबर है जो कि यहाँ पर आ चुका है, लेकिन अगर आपने किसी नंबर को कॉल किया है या किसी नंबर से कॉल आया हुआ है, तो अगर आपको ऐसा नंबर सेव करना है तो अगर आपको तो अगर आपके सामने यहाँ पर कॉल डायलर में वो नंबर है तो आपको उस नंबर के साइड में एक गोल आइकन मिलेगा, गोल आइकन पर क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ ऐड टू कॉन्टैक्ट पर क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ क्रिएट ए न्यू कॉन्टैक्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर नंबर आ जाएगा और यहाँ पर आपको फर्स्ट नेम डाल देना है, यहाँ आपको लास्ट नेम डाल देना है। चलिए मैं यहाँ पर नाम देता हूँ डाल। तो इसी तरीके से आपको दोस्तों फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दोस्तों देना है डाल और डाल देना है। डाल देने के बाद आपको यहाँ सेव के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ये नंबर कॉन्टैक्ट में सेव हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आपको कोई ऐसा नंबर सेव करना है जो जो कि दोस्तों आपके कॉल डायलर में नहीं है, तब आप उसको कैसे सेव करेंगे? तब तब देखिए उसको सेव करने के लिए आपको अपने Motorola mobile phone के कॉन्टैक्ट वाले ऐप कॉन्टैक्ट वाले एप्लीकेशन में जाना है। जब आप कॉन्टैक्ट वाले एप्लीकेशन में आएंगे तो अभी दोस्तों देखिए कॉन्टैक्ट वाला ऐप कॉन्टैक्ट वाला एप्लीकेशन में आपको एक प्लस आइकॉन मिल जाएगा, प्लस आइकॉन पर क्लिक कर देना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ फ़ोन, तो फ़ोन में आपको दोस्तों वो नंबर डाल देना है जिसको आपको सेव करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर एक दस अंकों का नंबर देता हूँ डाल, और तो आप यहाँ पर देख सकते हैं नंबर डाल दिया और यहाँ फर्स्ट नेम डाल देना है या लास्ट नेम डाल देना है। चलिए मैं यहाँ पर फर्स्ट नेम और लास्ट नेम देता हूँ डाल, और डाल देने के बाद ऊपर सेव आइकॉन पर क्लिक कर देना है, तो वो कॉन्टैक्ट नंबर आपके फ़ोन में सेव हो जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है कॉन्टैक्ट नंबर आप सेव कर सकते हैं Motorola के मोबाइल में। वीडियो पसंद आया है लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर करिए।